उदाहरण एक, दिए गए रेखाखंड के बराबर एक रेखाखंड की रचना करना। दो बिंदुओं के बीच एक रेखाखंड दिया हुआ है, इसी रेखाखंड ए बी के समरूप या फिर सम सर्वांग सम एक और रेखाखंड की रचना करना है। बिल्कुल ऐसा ही कैसे करेंगे? पद पहला, हमें एक रेखाखंड ए बी दिया गया है, एक ऐसे रेखाखंड की रचना करनी है जो ए बी के बराबर हो। पद दूसरा, रचना के चरण। पहला दिया हुआ है रचना के चरण में एक रेखाखंड खींचे, इसे आई माने, इसे एक रेखाखंड खींच देना है, एक रेखाखंड नहीं रेखा खींचना है। पहले तो एक रेखाखंड दिया हुआ है, इसी के समान हमें एक और रेखाखंड बनाना है, तो पहले तो रेखा खींचना पड़ेगा, उसी में एक रेखाखंड बनाएंगे, ठीक है। तो पहले एक रेखा खींच लिए एल, अब रेखा एल पर कोई बिंदु ले एक्स, एक बिंदु ले लिए एक्स जो कि ए के बराबर मान लेंगे, जहाँ पे ए और एक्स एक दूसरे के बराबर है, ठीक है। अब प्रकार की सहायता से ए बी के बराबर त्रिज्या ले, ए पर प्रकार की बिंदु नोक को रख करके बी तक के नाप करके पेंसिल से हमें उसी नाप को एक्स बिंदु पर रख करके इसी रेखाखंड एल पर एक चाप काटना है। एक्स को केंद्र मानकर रेखा एल पर चाप बनाएं। एक्स को केंद्र मानकर प्रकार के नोक को एक्स पे रखकर रेखा एन एक्स वाई सॉरी रेखा एल पर एक एक्स और दूसरा वाई हमें चाप काटना है, है ना, काटना है। कटान बिंदु को वाई नाम दे देना है, ठीक है। रेखाखंड एक्स वाई जेड रेखा रेखाखंड ए बी के सर्वांग सम होगा। रेखाखंड एक्स वाई रेखाखंड ए बी के सर्वांग सम होगा, जस्ट एक दूसरे के समान बराबर होंगे एक्स वाई और ए बी, ठीक है। उतना ही चाप काटे इस वजह से। प्रमाण तीन, यहाँ हमने ए बी को त्रिज्या लेकर और एक्स को केंद्र और केंद्र एक्स से चाप बनाया है, इसलिए एक्स वाई बराबर ए बी होगा, ठीक है। अब उदाहरण दो, दो कोण दिए गए हैं, नीचे हमें चित्र में दो कोण दिए गए हैं। एक ऐसे कोण की रचना करें जिसकी माप दिए हुए दोनों कोणों के योगफल के बराबर हो। हल, रचना एक का उपयोग करते हुए, रचना एक का उपयोग करते हुए एक कोण ए के सर्वांग सम, कोण ए के सर्वांग सम कोण L O N, L O N, कोण ए के सर्वांग सम कोण एल ओ एन बनाना है, ठीक है, बनाए। इसी तरह ओ एल को भुजा को एक भुजा मानते हुए, ओ एल को एक भुजा मानते हुए कोण ओ एम ओ एल, कोण एम ओ एल बनाएं, जो कोण बी के सर्वांग सम होगा, जो कोण बी के सर्वांग सम हो, यानी L O N, L O N plus M O N, M O L बराबर ए प्लस कोण ए प्लस कोण बी होगा। कैसे किया हमने? सबसे पहले तो दो आकृति दी हुई है, इन दोनों को सम, कोण ए को और कोण बी को जोड़ करके हमें एक नए कोण की निर्माण करना है। तो सबसे पहले तो हमने क्या किया, कोण ए के सर्वांग सम एक कोण हमने कोण एम ओ एन बनाया, कोण एल ओ एम एन बोल सकते हैं या फिर एम ओ एन बोल सकते हैं, ठीक है। कैसे बनाया? सबसे पहले एक रेखाखंड खींच लिया, एक रेखा खींच लिया है ना, या फिर एक किरण खींच लिया। यहाँ पे एक बिंदु है ओ, वहाँ से किरण गुजर रही है, किरण ओ एन, ठीक है। इसमें क्या किया फिर हमने, ओ इस जो दिए हुए जो कोण है, कोण ए, कोण ए के लिए कोण ए पर की बिंदु पर जहाँ पर से कोण ए शुरू हो रहा है, जो जहाँ पर से दो किरण है जहाँ मिल रहे हैं, उस बिंदु पर प्रकार को रख करके एक चाप हमने इस कोण पर काटा। उसी चाप को उठा करके इस बिंदु ओ पर हमने काटा, ठीक है। अब जहाँ पर ये चाप कट रहा है वहाँ पर एक प्रकार की नोक को रख करके, यहाँ पर रोक नोक को रख करके इस जो यहाँ पे कोण बन रहा है उस कोण के लिए दूसरी किरण जो जा रही है वहाँ पे एक चाप काटा। अब उसी चाप को उठा करके इस पुराने चाप में रख करके फिर से इसी को चाप काटा। अब जो जहाँ पे चाप कट रहा है उस बिंदु को मिलाते हुए हमने एक कोण की रचना की, इस बिंदु को मिलाते हुए एक कोण की रचना की। ये कोण जस्ट ए के सर्वांग सम कोण बना। यहाँ आकृति बारह को देखते हैं तो पता चलता है, ठीक है। उसके बाद सेम टू सेम अब ओ एल को किरण मानते हुए, ओ एल को किरण मानते हुए कोण बी के सर्वांग सम कोण हमें ओ एल पर बनाना है, ठीक है। तो हमने फिर वही प्रोसेस किया, ओ एल को बेस मान करके बी के, बी से, कोण बी से एक चाप काटा हमने, है ना। उसी चाप को ओ एल पर हमने काटा। फिर उसके बाद जहाँ पर चाप काटा था कोण बी में, वहाँ से ऊपर की तरफ एक और चाप काटा जहाँ पर ये कोण बन रहा है, दूसरा किरण जहाँ पे जा रहा है ना। अब उतना ही चाप हमने या यहाँ पे इस बिंदु पे रख करके काटा, ठीक है, मिला दिया जहाँ पर मिला उसको। अब ये कोण बी के सर्वांग सम है और ये कोण कोण ए के सर्वांग सम है। दोनों कोण को अगर हम जुड़ा जोड़ेंगे तो कोण ए प्लस कोण बी हमें मिल जाएगा, नया जो कोण हमें प्राप्त हुआ। करके देखें। उदाहरण दी दो में दी गई रचना के चरण विस्तार से स्वयं लिखिए। रचना के चरण हमें स्वयं से लिखना है इसमें, ठीक है। फिर दो, तीस और नब्बे, तीस अंश और नब्बे अंश माप के कोण बनाइए, बताइए कि यह कैसे बनाया, कैसे बनाया। तीस अंश का कोण बनाना है तो सबसे पहले तो नब्बे का अंश को कोण बना लेते हैं। एक किरण खींचा, ठीक, इस किरण पे इस बिंदु पर रख करके जहाँ पर से किरण स्टार्ट हो रहा है बिंदु पे रख करके एक चाप, कोई भी नाप का चाप हमने इस तरह से काटा, ठीक है। अब जहाँ पे चाप काटा वहाँ पर से फिर से पुनः उसी नाप का एक चाप और काटा, तो ये जो कोण बनता है जहाँ पे इस चाप को मिलाया हमने, उस जहाँ पे चा, चाप प्रतिच्छेद बिंदु से हमने किरण की इनिशियल पॉइंट को मिलाया है, तो वो कोण कितना अंश का बनता है, साठ अंश का बनता है, ठीक है। फिर से इसी प्रोसेस को हमने दोहराया, इस चाप को आगे की ओर बढ़ाते हुए इसी चाप से एक और चाप काटा तो वो बन जाएगा एक सौ बीस अंश का, जस्ट डबल, ठीक, इसके जस्ट डबल बन रहा है तो मतलब ये एक सौ बीस अंश का कोण बना, ठीक। अब ये एक सौ बीस अंश के कोण में से हमें नब्बे अंश निकालना है, तो एक सौ बीस और सॉरी साठ और एक सौ बीस के बीचों बीच हमें नब्बे अंश का कोण मिलेगा, ठीक है। तो एक चाप इस साठ अंश के कोण से ऊपर की तरफ काटा, एक चाप एक सौ बीस अंश के कोण में से एक ऊपर की तरफ काटा और दोनों कोणों को मिलाते हुए हमने एक लकीर खींचा, तो ये जो कोण बना वो नब्बे अंश का बना। अब हमें पता है कि साठ अंश के जस्ट बीच में हमें तीस अंश का कोण मिलेगा, तो साठ अंश का कोण के लिए जहाँ जहाँ पे दो चाप मिला था हमें दोनों किरणों पे, वहाँ वहाँ पे प्रकार की नोक को रख करके एक चाप यहाँ पे काटा और दूसरा चाप यहाँ पर प्रकार की नोक को रख करके काटा, तो जहाँ पे ये दोनों चाप मिलेगा वहाँ पे हमें तीस अंश का कोण मिलेगा। इस प्रकार से तीस अंश और नब्बे अंश का कोण बनाया जाता है। तीसरा दिया हुआ है, भुजा की कोई भी माप लेते हुए एक समबाहु त्रिभुज की रचना कीजिए। भुजा की कोई भी माप लेना है लेकिन वो समबाहु रहना चाहिए, सभी भुजा उसकी बराबर होनी चाहिए, ठीक है।
कैसे करेंगे? पहले तो एक किरण खींच लेंगे। किरण पर यहाँ पे प्रकार की नोक रख करके एक कोई भी चाप हम यहाँ पे काटेंगे, ठीक है। काट लिए इस किरण पर, इसको नाम ले लेते हैं ए, इसको बी, जो दूसरा चाप काटे हैं, ठीक है। अब इसी नाप का किरण ए से, सॉरी बिंदु ए से ऊपर की तरफ काटे, उसी नाप को बिंदु बी से ऊपर की तरफ काटा। अब ये बिंदु सी प्राप्त हुआ जहाँ पे प्रतिच्छेद कर रहे हो। अब तीनों बिंदुओं को आपस में मिलाने पे हमें एक समबाहु त्रिभुज प्राप्त होगा, ठीक है। एक न्यून कोण बनाइए और ऐस, एक ऐसे कोण की रचना कीजिए जिसका मान पहले बनाए गए न्यून कोण के मान से दो गुना हो। एक न्यून कोण बनाइए, न्यून कोण मतलब तीस अंश का कोण बना लेते हैं, है ना। एक ऐसे कोण की रचना कीजिए जो इसके जो दिए गए पहले दिए गए एक न्यून कोण के माप के दो गुना हो, मतलब साठ अंश का कोण बना लेना है। तीस अंश और साठ अंश का कोण हमने अभी भी बनाया है, ठीक है। रचना दो, समांतर रेखा की रचना करना। हम यह यहाँ एक सरल रेखा के बाहर स्थित बिंदु से उस रेखा के समांतर रेखा खींचना चाहते हैं। हमने जिन पदों में पहली रचना की है, आइए उन्हीं पदों का उपयोग करते हुए समांतर रेखा की रचना करते हैं। पद पहला, रचना शुरू करने से पहले निम्नलिखित सवालों पर सोचना। पहला सवाल है कि सवाल में क्या जानकारी दी गई है, किस क्रम में इनका उपयोग करना है, क्या रचना करनी है, किस क्रम में करनी है, ये सब हमें सोचना पड़ता है। दी गई जानकारी में से कौन सी उपयोगी है और कौन सी नहीं। <clears throat> यहाँ हमें एक रेखा दी गई है, यहाँ हमें एक रेखा दी गई है, ठीक है, और एक बिंदु और एक बिंदु आर, यह बिंदु दी गई रेखा के बाहर स्थित है, दी गई रेखा के जस्ट बाहर में स्थित है, ऊपर की साइड, ठीक है। हमें उस बिंदु के समांतर रेखा खींचनी, रेखा की रचना करनी है। इस बिंदु के, इस रेखा के साथ एक समांतर रेखा की रचना करनी है जो इस बिंदु से होकर गुजरती है। आकृति तेरह से देख सकते हैं, ठीक है। दूसरा, दी गई जानकारी के आधार पर रचना करते समय किन किन ज्यामितीय अवधारणाओं का उपयोग करना होगा, इसके बारे में सोचते हैं, ठीक है। हमें पता है कि यदि एक तिर्यक रेखा, यदि एक तिर्यक रेखा दो समांतर रेखाओं को प्रतिच्छेद करे तो और उन पर बने संगत कोण और उन पर बने जो संगत कोण हो तो उन पर बड़े कोण संगत कोण बराबर हो तो दोनों रेखाएं आपस में समांतर होती है। संगत कोण मतलब यहाँ पे प्रतिच्छेद रेखा के पर बने जो कोण है वो आपस में बराबर हो, ये कोण तीस अंश का है तो ये भी कोण तीस अंश का हुआ, तब दोनों रेखाएं समांतर होती हैं। तो हम दिए गए बिंदु के से तिर्यक रेखा की रचना कर सकते हैं जो दी गई रेखा को प्रतिच्छेद करे। तो हम दिए गए बिंदु से तिर्यक रेखा की रचना कर सकते हैं जो दी गई रेखा को प्रतिच्छेद करे, ठीक है।
तिर्यक रेखा और दी गई रेखा के बीच बने कोण के बराबर कोण बिंदु पर बनाएं तो प्राप्त दी गई रेखा के समांतर होगी। तिर्यक रेखा और दी गई रेखा के बीच, तिर्यक रेखा और दी गई रेखा के, तिर्यक रेखा और दी गई रेखा के बीच बने कोण के बराबर कोण बिंदु पर बनाएं तो बिंदु पर अगर हमें बराबर कोण बनाना है तो दी गई बनाएं तो प्राप्त रेखा दी गई रेखा के समांतर होगी। ठीक है। पद दो, एकत्रित जानकारी के आधार पर कच्चा चित्र बनाकर सोचना कि अपेक्षित आकृति का कौन सा हिस्सा हमें ज्ञात हो गया है, आकृति की रचना के लिए हमें क्या और हमें और क्या चाहिए, फिर अंत में चरणबद्ध रूप से ज्यामिति रच, रचना करना। ठीक है। हम्म, रचना के चरण। रेखा, एक रेखा पी क्यू और एक बिंदु आर दिए गए हैं, है ना। उसके बाद इस, इस रचना के पद को हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। उसके बाद प्रश्नावली एक दिया हुआ है, ठीक है।